नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक फूड सर्विसेज कंपनी के बारे में, जिसका नाम आप पहले ही देख चुके हैं, jubilant food. तो jubilant food एक फूड सर्विसेज कंपनी है। jubilant food बहुत सारे फूड का सर्विसेज करते हैं, जैसे डोमिनोज हो गया, पिज़्ज़ा हट हो गया, तो इस तरीके से प्रोडक्ट को वो सर्विसेज देते हैं। तो jubilant food जो है आज के दिन एक बहुत बड़ा आ, मतलब बैड न्यूज़ है इस कंपनी के लिए। तो इसलिए आज के दिन मार्केट जो ओपन हुआ डायरेक्ट लोअर सर्किट देखने को मिला। तो कौन सा वो न्यूज़ है, कौन सा वो रीजन के लिए इस तरीके से गिरावट हुआ, क्या इस गिरावट कंटिन्यू रहेगा, क्या फ्यूचर में इस यहाँ पे जो न्यूज आया है इसके बेसिस से कंपनी के ऊपर कोई कुछ खतरा है, तो उसके सारे जानकारी यहाँ पे मैं देने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको सीखने को जानने को मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट जाकर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले और एक चीज मैं आपको जरूर कहूंगा, अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो नीचे लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अभी तक हमने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे आपको डेली बेसिस इंटरडे लेवल का बहुत सारे पॉजिटिव कॉल आपको मिलने वाला है। तो जाकर सारे डिटेल्स चेकआउट करिए, डिस्क्रिप्शन में सारे डिटेल्स मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं कंपनी के चार्ट पैटर्न ऊपर के ऊपर चला जाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं जब चार्ट पैटर्न आज के दिन का जब मार्केट ओपन हुआ, देखिए साढ़े तीन सौ पॉइंट का गिरावट, तो थोड़ा सा रिकवर तो किया है, उससे भी ज़्यादा गिरावट यहाँ पे देखने को मिला था। तो डायरेक्ट लोअर सर्किट टेन परसेंट का लोअर सर्किट यहाँ पे देखने को मिला था। देखिए अब आप बहुत सारे दोस्तों को नहीं पता कि लोअर सर्किट मतलब जो लगते हैं, बहुत सारे दोस्त कमेंट करते हैं सर पाँच परसेंट तो लोअर सर्किट लगते हैं, साढ़े चार परसेंट तो लोअर सर्किट लगते हैं, तो यहाँ पे टेन परसेंट क्यों लगा? देखिए जितने सारे आ, मतलब जितने सारे फ्यूचर में जितने सारे कंपनी है, मतलब जितने सारे डेरिवेटिव मतलब कंपनी के डेरिवेटिव के अंडर अंदर वो जितने सारे कंपनीज है उनमें आपको ज़्यादातर आप देखेंगे तो वो लोअर सर्किट जितने सारे दस परसेंट करके लोअर सर्किट लगते हैं और बहुत सारे गिरावट हो सकते हैं। देखिए आप डीएलएफ को देखेंगे, जे, जे एंटरटेनमेंट को देखेंगे तो वो फोर्टी परसेंट तक, थर्टी फोर्टी परसेंट तक लोअर सर्किट दिखाया था। तो इसका रीज़न और कारण आ, क्या है जो आज के दिन का लोअर सर्किट देखने को मिला, तो उसका कारण मैं अभी आपको डिस्कस कर, करता हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको एक एक करके सारे डिटेल्स क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहली बात, कंपनी के आ, जो आज के दिन का चार्ट पैटर्न है करीबन 12 परसेंट से भी ज़्यादा, 12-13 परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट हुआ था। तो आप पिछले दिनों के चार्ट पैटर्न से देखेंगे, देखिए किस तरीके से गिरावट, सडन डाउन। तो मार्केट ओपन होने के बाद ही गैप डाउन में ओपन हुआ। तो क्यों पिछले दिनों में एक न्यूज आया? देखिए मैं हमेशा यही चीज आपको सिखा के आया हूँ कि कोई न्यूज आ जाता है तो मार्केट के ऊपर ऑब्वियसली स्टॉक के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो जाता है और वहाँ से ट्रेडर क्या करते हैं, ज़्यादातर माल बेचते रहते हैं। तो अगर ख़राब न्यूज़ है और अगर अच्छा न्यूज़ है तो माल ज़्यादातर खरीदारी भी करते रहते हैं। तो इस बात को आपको ऑब्जर्व करना होगा कि कंपनी में क्या हो रहा है, क्या यहाँ पे जो आज के दिन का जो गिरावट है उसके पीछे रीज़न क्या है। रीज़न आप नहीं जानकर ही अगर स्टॉक से निकल जाएंगे, मान के चलिए इस कंपनी के आपके होल्डिंग है, इस कंपनी के ऊपर आप हिस्सेदारी खरीद के रखे हैं, तो आप, आप रीज़न ना जानकर ही स्टॉक से निकल जाएंगे तो आपको बहुत बड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम्स इशू हो सकता है। प्रॉब्लम्स मतलब आप अच्छा खासा कंपनी से बाहर जा रहा है, यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे रीज़न कौन सा है वो आप सबसे पहले देख लेता हूँ, उसके बाद एक एक करके डिटेल्स आपको जानकारी मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे न्यूज़ चैनल के ऊपर आ चुका हूँ, दिग्गज न्यूज़ चैनल बिजनेस स्टैंडर्ड के ऊपर आ चुका हूँ। बहुत सारे न्यूज़ चैनल इसको कवर किया है, तो कवर जो जितने सारे कंपनी किया है तो उनमें से मैं बिजनेस स्टैंडर्ड के ऊपर आ चुका हूँ, क्योंकि यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे न्यूज़ को पब्लिश किया गया है। आप देख सकते हैं jubilant food, jubilant food work CEO, देखिए हर कंपनी के सीईओ रहते हैं, तो सीईओ ने क्या किया, रिजाइन कर दिया। देखिए एक, एक बात, एक बात ही हमेशा कंपनी के लिए पॉजिटिविटी। देखिए जब आ, मान के चलिए जी एंटरटेनमेंट के बारे में बात करूं तो जी एंटरटेनमेंट के आ, जो सीईओ था, जो सीईओ था जब उसको निक, मतलब उस सीईओ पद से हटाने के लिए जो अपील किया गया था, अगर वो अप्रूवल हो गया था तो इसीलिए जी एंटरटेनमेंट देखिए रॉकेट की तरह भागे थे। इसका कारण क्या है, देखिए अगर सीईओ को पद से हटाया जा रहा है इसका मतलब नेगेटिविटी होना चाहिए था, फिर भी देखिए जी एंटरटेनमेंट भागे थे। उसका कारण है जो सीईओ था वो सीईओ एक्चुअली ठीक ठाक नहीं था, मतलब काम ठीक ठाक नहीं कर रहा था। तो सेम टू सेम यहाँ पे जो jubilant food का जो सीईओ था वो जबरदस्त काम कर रहा था और सीईओ ने देखिए यहाँ पे रिजाइन कर दिया। और देखिए रिजाइन करने का मतलब है कि आज रिजाइन कर दिया कल से ऑफिस नहीं जाऊंगा, इस तरीके से कुछ बात नहीं होता, उसको टाइम पीरियड देना पड़ता है। तो देखिए will continue in his role, मतलब उसका रोल जो है वो निभाएंगे वो टिल जून 15, मतलब आज के पिछले दिनों में रिजाइन का लेटर जमा किया था और उन्होंने जून 15 तक काम करेगा, उसके बाद टोटली कंपनी से वो बाहर चला जाएगा। तो देखिए कंपनी का ये जो न्यूज़ है ऑब्वियसली एक नेगेटिव न्यूज़ जरूर कहूँगा, क्योंकि देखिए मार्केट को इस तरीके से नेगेटिविटी पॉजिटिविटी हमेशा देखने को मिलते हैं और ट्रेडर इस तरीके से फायदे को हमेशा लेते हैं। देखिए बहुत सारे दोस्त कहेंगे सर इस न्यूज़ तो मुझे पहले पहले दिनों से मिल गया था, बहुत सारे दोस्त यहाँ पे कमेंट करेंगे सर पिछले दिनों में न्यूज़ मिल गया था क्यों नहीं बताया, तो मैं भी सेलिंग करता तो अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता। देखिए इस तरीके से न्यूज़ से मार्केट बहुत वोलाटिलिटी होता है, तो आपको लॉसेस होने का चांसेस और प्रॉफिट होने का भी ज़्यादा चांसेस रहता है। मगर बहुत ज़्यादा वोलाटिलिटी के में देखिए मैं यहाँ पे ट्रेडर के लिए कुछ काम यहाँ पे कोई भी आ, मतलब रिकमेंडेशन नहीं करता हूँ, कोई भी स्टॉक के बारे में बात नहीं करता हूँ, मैं इन्वेस्टर के लिए बात करता हूँ। तो इसलिए एक दिन बाद मिले, दो दिन बाद मिले, कोई बात नहीं, आपको सिर्फ न्यूज क्या था जिसलिए स्टॉक मार्केट में स्टॉक को गिरावट देखने को मिला और साथ ही साथ वो कितना सस्टेनेबल है, फ्यूचर में क्या उसके ऊपर और भी प्रेशर हो सकते हैं, तो इस तरीके से कुछ बात आपको देखना चाहिए। तो ऑब्वियसली देखिए यहाँ पे जो न्यूज़ है आप, आप सभी जानते हैं डोमिनोज जो है, पिज़्ज़ा जो है, पिज़्ज़ा हट जो है, वो सारे के सारे जो फूड जो सर्विसेज है उसी को यहाँ पे सर्विसेज का यहाँ पे टोटल काम करते हैं jubilant food. देखिए जोमेटो जो है वो डिलीवरी करते हैं और jubilant food जो है वो सर्विसेज देते हैं, मतलब फूड का सर्विसेज देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं Jubilant food work a master franchises brand such as Domino's and यहाँ पे देखिए डंकिन डोनट। तो डंकिन डोनट एंड डोमिनोज का इस दोनों का फ्रेंचाइजी jubilant food लेके रखा है। On Friday said its CEO Prateek, यहाँ पे देखिए प्रतीक रश्मिकांत जी जिसका जो सीईओ था उन्होंने क्या किया, रिजाइन कर दिया। तो रिजाइन का लेटर जब हाथ में थमा दिया तो इसी के ऊपर पहले दिनों से अगर मार्केट संडे के दिन ओपन रहता तो संडे के दिन ही तो खेल हो जाता, तो संडे के दिन ओपन नहीं था तो इसलिए मार्केट को एक दिन बाद में ओपन होना था। तो आज ओपन होने के बाद ही आप तो नजरिया देख ही चुके हैं किस तरीके से गिरावट यहाँ पे देखने को मिला, कितना जबरदस्त यहाँ पे गिरावट है। देखिए इतना बड़ा स्टॉक में अगर दस दस बारह तेरह पंद्रह परसेंट तक गिरावट हो जाए तो ऑब्वियसली एक नेगेटिविटी जरूर कहूँगा, क्योंकि इस तरीके से गिरावट मार्केट के लिए भी प्रेशर क्रिएट करते हैं, साथ ही साथ स्टॉक के लिए भी प्रेशर क्रिएट करते हैं। देखिए कोई भी स्टॉक में गिरावट हो रहा है इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे कंपनी में गिरावट होगा, इस तरीके से कुछ बात, बात नहीं होते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए द कंपनी क्या बताया जा रहा है, the company board on Friday accept the resignation, जो रेजिग्नेशन जो दिया था उसका जो बोर्ड था उन्होंने एक्सेप्ट किया। यहाँ पे देखिए सीईओ जो है उन्होंने टोटली का मतलब सीईओ का पद रिजाइन कर दिया। तो इसी बात को यहाँ पे बताया जा रहा है और उन्होंने ये भी बताया कि कंटिन्यू करेंगे, कारण जो रोल जो पीरियड है वो 15 जून 2022 तो इट एडेड, तो मतलब उन्होंने अभी तक 15 जून 2022 तक अभी तक काम करेंगे इस कंपनी के अंदर, वो रोल निभाएंगे। क्योंकि देखिए बड़ा कंपनी में आप जब काम करते हैं तो रिजाइन देकर ही कल से जॉब से आप बाहर नहीं जा सकते, आपको पहले से रिजाइन देना पड़ता है, उसके बाद आपको एक टाइम पीरियड मिलता है। देखिए जब 15 जून के बाद जब मार्केट से जब इसका जो सीईओ है वो बाहर जाएंगे तब मार्केट के ऊपर पैसा नहीं रहेगा। आज से ही मान के चलिए, आज से ही रेजिग्नेशन लेटर दे दिया, मतलब टोटली आज से ही उसका दिन खत्म हो गया। तो इसीलिए मार्केट को इस तरीके से नेगेटिविटी हमेशा याद आते हैं। तो क्या इसी के चलते ही कंपनी के ऊपर कुछ प्रेशर पड़ेगा, क्या कंपनी खराब हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी है, 33,200 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, एक लार्ज कैप कंपनी बोल सकते हैं। तो कंपनी का देखिए इंडस्ट्रीज पी रेशियो के हिसाब से इसका पी रेशियो 77.5 रुपीस है और ओवरऑल इसका कंपनी का जो रिटर्न ऑफ इक्विटी है वो 18% है, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड 16% से भी ज्यादा है। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी के हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव लगेगा। हाँ, कंपनी के पास कर्जा भी है, करीबन वन परसेंट का डेप्थ है, डेप्थ ऑफ इक्विटी, और करीबन 1700 करोड़ का टोटल डेप्थ है।
तो कंपनी के हाथ में जो फ्री कैश फ्लो है वो करीबन 533 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। और कंपनी का जो ईपीएस है मतलब अर्निंग पर शेयर थर्टी टू रुपीज़ पर शेयर में कंपनी अर्निंग कर रहा है। देखिए कंपनी का फेस वैल्यू दस रुपया में एक बार इसके ऊपर वीडियो भी बना कर दिया था कि कंपनी स्प्लिट करने वाले हैं। तो देखिए अभी तक स्प्लिट का न्यूज़ नहीं है, तो जब स्प्लिट हो जाएगा तो इस कंपनी का जो प्राइस रेंज है अभी आपको ढाई हज़ार में मिल रहा है, तो उससे भी बहुत कम प्राइस में मिल सकता है। तो कंपनी के हर पैरामीटर मुझे बहुत ज़बरदस्त लगता है क्योंकि कंपनी सर्विसेज, फूड सर्विसेज और सर्विसेज, रेस्टोरेंट सर्विसेज के फूड प्रोसेसिंग के ऊपर काम करते हैं। तो कंपनी सिर्फ अकेला ही मार्केट में है। तो अभी तक फिलहाल के लिए कंपनी मोनोपोली बिजनेस कर रहा है देखा जाए तो। तो कंपनी के देखिए हर क्वार्टर की रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो शानदार कंपनी यहाँ पे रिजल्ट करते है। देखिए हर क्वार्टर में रिजल्ट, कोरोना के सिचुएशन में भी कंपनी लॉस नहीं किया, हर क्वार्टर में लॉस, देखिए छोटा मोटा लॉस किया, लॉस तो किया मगर छोटा मोटा किया, क्योंकि उस टाइम में इसका जो बिजनेस है टोटल बंद हो गया था, तो इसलिए लॉस भी छोटा मोटा हुआ। क्योंकि साल भर की बात करूँ तो साल भर में आपको लॉस नहीं देखने को मिलेगा, हर साल में कंपनी प्रॉफिट करते आया है। कंपनी आपको रिटर्न भी जबरदस्त दिया। देखिए एक साल में कंपनी आपको लॉसेस जरूर दिया होगा, मगर बाकी साल सारे के सारे साल आप देखेंगे तो करीबन थर्टी परसेंट के ऊपर आपको रिटर्न सालाना कंपनी दे रहा है। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ सारे के सारे पॉजिटिव में दिखेगा और साथ ही साथ रिटर्न ऑफ इक्विटी भी पॉजिटिव में दिखेगा। और साथ ही साथ और एक चीज मैं आपको जरूर कहूंगा, इस इन्वेस्टर के बारे में बात करूं, देखिए अगर कंपनी खराब होते तो F I S thirty nine percent holding, D S eleven percent holding नहीं करके रखते। तो यहाँ पे देखिए प्रोमोटर के पास forty one point nine four percent holding है, जो पहले भी था अभी भी है, और गवर्नमेंट के पास भी है और पब्लिक के पास भी है। तो ओवरऑल इस कंपनी के बारे में सिर्फ एक ही चीज कहूंगा, आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखें तो जरूर जरूर लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए। तो आपको एक अच्छा खासा मौका मिला है। जो कंपनी चार हजार, साढ़े चार हजार रुपया के कंपनी था, मतलब प्राइस था, अभी वो आपको ढाई हजार में मिल रहा है। तो इतना सस्ते में इस कंपनी का आ, मतलब प्राइस मिल रहा है, तो आप इसके ऊपर स्टडी करके निवेश करने के लिए सोच सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों को साथ शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।